Hello friends, welcome you all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेकर आ रहा हूँ, देखिए बात करेंगे Discount की, बात करेंगे Mutual Funds की। देखिए जब कोई बढ़िया शेयर जो कि कमा रहा है पैसे और उस पर बड़े-बड़े लोगों की नज़रें बनी हुई है, तो वहाँ पे अगर वो शेयर किसी तरीके से, किसी भी तरीके से वो कम प्राइस पे मिलता है, यानी कि डिस्काउंटेड रेट पे मिलता है, तो Mutual Funds वाले लगातार उसमें नज़रें बनाए होते हैं, तो अपनी पोजीशन बनाना स्टार्ट कर देते हैं। जरा समझने की कोशिश करते हैं, अगर 50% का Discount पे आपको शेयर मिले तो आप क्या कहोगे? अभी डिस्काउंटेड प्राइस क्या है, प्रीमियम प्राइस क्या है, ये बहुत सारे क्वेश्चंस आपके मन में जरूर होंगे। तो चलिए डिटेल में समझते हैं, कुछ सीखने की कोशिश करेंगे। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर ले, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। और प्राइस एक्शन सीखने के लिए आप ज्वाइन कर सकते हो मेंबरशिप ज्वाइन बटन पर क्लिक करके। देखिए प्राइस एक्शन की सीरीज बहुत इंपॉर्टेंट है, एक कड़वी सच्चाई है मगर सच्चाई है। सीखने के लिए प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, टाइम स्पेंड करना पड़ेगा, मानो या ना मानो, लेकिन ये सच्चाई है। जैसे जैसे आप टाइम स्पेंड करते रहोगे, बेसिक्स आपके सामने ऑलरेडी इस सीरीज में आप इसको देखिए, समझिए, सीखिए, प्रैक्टिस कीजिए। जब आप प्रैक्टिस करोगे तो चीजें आपके माइंड में सेट होती रहेंगी, देखने का नजरिया भी आपका बनेगा। मतलब एक नया नजरिया, एक अलग नजरिया आपके दिमाग में चीजें सेट होंगी। हाँ, कैसे चीजें चल रही है, कैसे बिल्कुल बॉटम पे यहाँ पे, आ, म्यूचुअल फंड वाले नजरें गढ़ाए बैठे रहते हैं और कब वो पोजीशन बनाना स्टार्ट करते हैं, किस तरीके से वो रिवर्सल को देख रहे होते हैं। तो एक स्मार्ट मनी का पॉइंट ऑफ व्यू आपको समझ में आएगा। तो चलिए एक एग्जांपल के साथ आगे बढ़ते हैं और प्राइस एक्शन की सीरीज को आप देखिए, समझिए, सीखिए, प्रैक्टिस कीजिए। आज का एग्जाम्पल है, जरा देखिए। देखिए स्टॉक है जिसकी हम चर्चा करने वाले हैं। अगर मैं यहाँ पे म्यूचुअल फंड की होल्डिंग देखूं तो दिसंबर में दबा के शेयर खरीदे गए। दिसंबर मेरा एसेट ग्रेट कंज्यूमर फंड ने इसमें ऑलमोस्ट एट, एटी सिक्स लाख शेयर खरीदे। फिर जो मार्च में बढ़ के हो जाते हैं 1 करोड़ से ऊपर, फिर जून में बढ़ के हो जाते हैं 1 करोड़ 14 लाख, यानी कि दिसंबर क्वार्टर, मार्च क्वार्टर और जून क्वार्टर, इन तीन क्वार्टर में मिलके शेयर कितने ज्यादा हो गए, 1 करोड़ 14 लाख शेयर हो गए लगातार, एक साथ नहीं खरीदे, अलग अलग क्वार्टर्स में बढ़ाते गए। SBI Magnum children benefit fund को देखते हैं तो इसने क्या किया, इसने मार्च क्वार्टर में खरीदे 64 लाख शेयर, है कि नहीं है। फिर ये बढ़ के और ऊपर हो जाते, थोड़ा सा और भी देखिए, ऑलमोस्ट देखिए कुछ यहाँ पे कैसे बढ़े, तो ज्यादा नहीं, हल्का सा बढ़ा और परसेंटेज में इतना इंपैक्ट नहीं आया, लेकिन शेयर के क्वांटिटी में आप देख सकते हो। फिर डीएसपी स्मॉल कैप फंड ने क्या किया, इसने और शेयर खरीदे, इसने जून में 55 लाख शेयर खरीद लिए। मतलब म्यूचुअल फंड वालों ने पिछले तीन क्वार्टर में ओवरऑल देखोगे तो दबा के शेयर्स खरीदे हैं। अब आप ये शेयर कौन सा है इसको देखते हैं। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं Campus Activewear लिमिटेड की। प्राइस है 289 का। अगर इसके प्रॉफिट लॉस और रेवेन्यू ग्रोथ को आप देखोगे, आपको यार ग्रोथ तो दिख रही है, तो ये शेयर इतने नीचे आके इतने इस तरीके से क्यों ये लोग खरीद रहे हैं। अब चलिए क्वार्टर के हिसाब से चलते हैं और प्राइसिंग को देखेंगे। अगर हम चलते हैं अक्टूबर के मंथ में, अक्टूबर नवंबर दिसंबर एक क्वार्टर हो गया। अक्टूबर के मंथ में अगर मैं हाईएस्ट प्राइस देख के चलूं, या अक्टूबर के मंथ से लेके जून के मंथ तक अगर आप हाईएस्ट प्राइस देखो तो ये है आपके पास।
अब आप देखिए क्लियरली है कि नहीं है, ऑलमोस्ट 300 का राउंड ऑफ करते हैं फिगर को। और बॉटम प्राइस अगर आप देखते हो तो आपके पास है 200 के आसपास का, 210। तो कहीं ना कहीं इन दोनों के बीच में रखते हैं, 300 और 200 के बीच में 250 का प्राइस हम सेट कर देते हैं कि इस प्राइस पे म्यूचुअल फंड वाले जो हैं वो बाइंग कर रहे हैं। आप कहोगे यार क्या बात कर रहे हो, ये देखिए जरा, ये एक जबरदस्त बाइंग हुई, इसी प्राइस की रेंज में हुई, तो एक 250 के आसपास म्यूचुअल फंड वाले बाई कर रहे हैं इस एवरेज पे। और स्टॉक का नाम Campus Activewear है। जैसे ये शेयर ने यहाँ से रैली करी तो जैसे ही ये प्राइस इस रेंज में इससे थोड़ा सा ऊपर आने की कोशिश करेगा तो म्यूचुअल फंड वाले क्या फिर से बाई करेंगे? तो उन्होंने अगर 250 की रेंज में बाई किया है तो इसका ये मतलब तो नहीं है वो 300 पे जाके बेच देंगे। कम शेयर नहीं है, करोड़ों की तादाद में शेयर है। अगर एक, आ, कितना ओवरऑल एक डेढ़ एक करोड़ से तो ऊपर ही शेयर थे टोटल जो हमने देखे तीन म्यूचुअल फंड हाउस, मान लो उन्होंने 250 के बेस पे भी खरीदे तो 250 करोड़ का माल हो गया। तो 250 करोड़ का माल एक छोटी सी कंपनी में जब आप बाई कर रहे हैं तो ऐसा नहीं तुरंत निकाल देंगे, तो कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ टारगेट उनका यहाँ पे होगा, कुछ ना कुछ प्रॉपर रिस्क मैनेजमेंट उनका होगा यहाँ पे। और 50% Discount की अगर हम बात करें तो इस शेयर को अब देखो, इसका हाई जो था वो क्या था, ऑलमोस्ट 638। अगर आप ओवरऑल देखो तो 66% की गिरावट यहाँ पे देखने को मिली। करंट प्राइस के हिसाब से भी देखोगे तो अभी 54% का फॉल यहाँ पे देखने को मिल रहा है। लेकिन मैं अभी बजट की जो न्यूज आएगी उम्मीद करूंगा थोड़ा सा और करेक्शन यहाँ पे हो, तो कम से कम 60% के आसपास का Discount फिर भी आपको देखने को मिलेगा, 55-60 के परसेंट के आसपास का। तो ये Campus Activewear का शेयर बहुत इंपॉर्टेंट मैं कहूंगा यहाँ पे जो सिचुएशन बन रही है। और जैसे ही थोड़ा नीचे आएगा, म्यूचुअल फंड वाले जिन्होंने बाइंग कर रखी है ना इन लेवल्स पे, इन लेवल्स पे जिन्होंने बाइंग कर रखी है उनका पकड़ वो देख रहे होंगे क्या और माल खरीदा जा सकता है यहाँ पे, क्योंकि जैसे नीचे आएगा कुछ इम्पेशेंट लोग होते हैं जो कि निकालने की कोशिश करते हैं, बट ये शेयर कब से नीचे गिरा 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 गिरा, आप देख सकते हो क्लियरली इतने डिस्काउंटेड रेट पे हैं, तो वो लोग नजरें बनाएंगे जिन्होंने किस प्राइसिंग पे बाई कर रखी है। देखिए कितना बड़ा वॉल्यूम है, जिन्होंने ये 200-250 के बेसिस पे बाइंग कर रखी है, यानी कि इस एवरेज प्राइस पे बाइंग कर रखी है, तो उनका नजर तो इसके ऊपर जरूर होगा। तो इस तरीके से साइकोलॉजी बनती है। तो इसीलिए ये स्टॉक Campus Activewear के हमने जस्ट एक एग्जांपल आपके सामने रखा कि किस तरीके से म्यूचुअल फंड वाले नजरें गड़ाए बैठे रहते हैं। जरा मैं वीकली चार्ट को देखता हूँ। वीकली चार्ट में मुझे पहली बार इस स्टॉक में ऐसा लगा है, ऑल्दो हम कुछ टाइम पहले भी इसके जिक्र कर चुके हैं जब ये चीज़ें स्टार्ट हो रही थी, लेकिन अभी भागा नहीं है। पहली बार मुझे ऐसा लगा है जब से इसने मोमेंटम लूज किया था कि ये अब जो है मोमेंटम में आ चुका है। अब ये जो कंसोलिडेशन हमारे लिए है वो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है और इस वॉल्यूम ने और इंपॉर्टेंट चीज़ें आपको दिखाई है। करेक्शन अभी चल रही है और जैसी ही करेक्शन रिजॉल्व होती है इंपॉर्टेंट, तो कहीं ना कहीं आपको दिख रहा होगा यार ये बहुत टाइम से जो स्टॉक बिल्कुल दबा पड़ा था, छुपा हुआ था, अब कहीं ना कहीं एक पॉजिटिविटी दिखा रहा है। अब मैं आपको कहूंगा देखिए कैंपस, Campus Activewear फुटवेयर की कंपनी है। तो जैसे जब हम स्टॉक का जिक्र करते हैं, जैसे एक स्टॉक तो हमने देख लिया, तो आपका ये मतलब है कि यहाँ पे एक तक सीमित नहीं रखना। आप बाटा को देखेंगे, बाटा इंडिया को, आप रिलैक्सो को देखेंगे, आप लहर फुटवेयर को देखेंगे, और भी जितनी भी फुटवेयर की कंपनी आप उनको जरूर देखेंगे वहां पे कैसी सिचुएशन बन रही है। जनरली होता क्या है, जब ओवरऑल सेक्टर में एक पॉजिटिविटी सी होती है तो सारे स्टॉक्स एक तरीके की सिचुएशन कोई थोड़ा लीड करता है, कोई थोड़ा पीछे रहता है, लेकिन एक तरीके का प्राइस सेक्शन बना रही हो। ये बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, इसके बारे में हम बार-बार बात करते हैं कि उस पर्टिकुलर इंडस्ट्री के सारे स्टॉक्स अगर एक तरीके का प्राइस एक्शन बना रहे होते हैं तो वहां पे एक बड़ी रैली की प्रोबेबिलिटी और ज्यादा हो जाती है। तो ये ध्यान दें। और जब सेक्टर भागता है तो उस पर्टिकुलर सेक्टर के हाथी, घोड़े, पैदल, ऊंट सब भागते हैं एक साथ, मतलब जो जैसा भी शेयर हो, अच्छा बुरा सब एक साथ भागते हैं, तो पूरे सेक्टर में मूवमेंट आपको देखने को मिलता है, उसको हम कहते हैं सेक्टोरियल मूवमेंट। इसलिए मैं आपको बार-बार कहता हूं कि जब सेक्टोरियल मूवमेंट होता है तो वहां पे देखा कीजिए, अगर आपके पास इंडेक्स का चार्ट है तो उसका और उस पर्टिकुलर इंडस्ट्री के अलग-अलग स्टॉक्स को आप देख के अंदाजा लगा सकते हो कि किस तरीके की सिचुएशन बना रहे हैं। तो उम्मीद करता हूं कि इस वीडियो के माध्यम से आपको कुछ ना कुछ सीखने को जरूर मिला होगा। देखिए, हम बार-बार आपको कहते हैं कि लर्निंग को प्रायोरिटी देना है, टिप्स या रिकमेंडेशन से दूर भागना है। स्टॉक किस तरीके से भी हो, जब आप लर्निंग को प्रायोरिटी देते हो तो आपको अपने डिसीजन के ऊपर कॉन्फिडेंस होता है। और in case that decision goes wrong, गलत हो गया चीजें, आपने जो प्लान किया था रिस्क मैनेजमेंट के हिसाब से आपको निकलना पड़ा, but you will have an idea, you will have a learning कि व्हाट वेंट रॉन्ग, आपने क्या प्लान सही किया था, उस प्लान में क्या मॉडिफिकेशन की जरूरत है, वो उसके ऊपर आप नेक्स्ट टाइम पे काम करोगे। क्यों करोगे? क्योंकि आप लर्निंग के साथ जा रहे हो और नेक्स्ट टाइम पे आप उन चीजों को इंप्रूव कर सकते हो। But when it comes to tips या रिकमेंडेशन, तो वहां पे क्या होता है, you will just start blaming कि यार ये टिप जो है ये बेकार बंदा है, इसने तो ऐसा बताया है, ये तो भागा ही नहीं। अगेन जो रिस्पॉन्सिबिलिटी वाली बात है वो कहाँ आई, लर्निंग में। यहाँ पे क्या जस्ट ब्लेमिंग, और नेक्स्ट टाइम पे आप फिर वही गलती करोगे। ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, इसीलिए लर्निंग के ऊपर फोकस रखें, रिस्क मैनेजमेंट के ऊपर फोकस रखें। वाइंड अप करता हूँ वीडियो को, आप शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, and thank you, thank you for watching the video.